नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आप शबी के लिए आज के यहाँ वीडियो बहुती महत्पून है और बहुती जादा आवश्यक है दोस्वों आप कोई भी वीडियो देखे हो या फिर ना देखो उख्षी मतलब नहीं लेकिन दोस्व आपके उपर आपके परिवार के कई शदर्श हैं, जो कि आपके उपर निर्भर करते हैं। इसलिए दोस्तों आप अपने भलाई और अपने परिवार की रक्षा के लिए इस वीडियो को अंत तक जरू देखिएगा। दोसों हमें कहते वे या बात बहुत ही बुरा लग रहा है परन्तु यह बातों को आपके शान सामने लाना उतना ही जरूरी है जितना की जरूरी आपको इस वीडियो को देखना जिहां दोसों दोस्तों हम आप शीबी को बिता दीически पिछले कई शमैशे आपकी पीछे बहुत शारे शट्रू लगे हैं जी हाँ दोस्तों जो आपको जानश्य मार देना चाहता है दोस्तों एक दो शत्रू नहीं है बलकि 405 शत्रू है जोकि दोस्तों आपको बरवात करना चाहता है लेकिन शत्रू ताकत वर बन चुगा है जिन दोसों और धिरी ताकत वर ही बनते जारहे हैं आप शुपिक को बता देक진 जैंव शत्रू है ये तीन शत्रू काफि शक्ति-शाली है जो कि आपको जांशेव मारना चाहता है जी अदोसों ये चाहता है कि आप कब इनके जुनकाल से हट जाए और ये पूरी दरश है आपके जुनकाल में राज करश्च के आपके बताई हुए बातों पर आपके जो भी बात आ ये परकार्श कहें तो दोस्वों ये आपके जगहों पर ये राज करना चाहता है जिया दोस्वों हम आप शुपी को बिता दें कि दोस्वों यश में ये जो शत्रू है काफी ताकतवर बनते जा रहा है और काफी ताकतवर ये है लेकिन दोस्वों हम आप शुपी को बिता द पिछले कई दिनों से आप उपने जुनकाल में बहुत ही खुश नजर आ रहे हैं आप शबलताओं को प्राप्ट कर रहे हैं जिया दोसों आप सभी को बता दी कि आपने महनत से जितना ही धन को इकठा किया है आप महनत से परिश्रम करकर जो भी खुशियां पाते हैं दोसों ये खुश्यां भी इन्हें देखी नहीं जाती, जिया दोसों, ये आपके जान के दुश्मन बने पड़े हैं, जिया दोसों, और दोसों यश्में आपको उन्छे शावधान होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, जिया दोसों इसलिए आज की इस वीडियो को आप भूल कर भी मिश्मत कीजेगा, जिया दोसों इन्हें अंतर तक ध्यान से देखिएगा, इस वीडियो में हम आपको हरी को बात बताएंगे, जिनसे आप इन शारी दुस्मन से बच पाएंगे, उनसे छुटकरा भी पाएंगे, और कौन व्यक्ति है, इसका नाम क्या है दोसों आज की इस दोसों आप शिवी का कोई भी इन्शान बाल भी वाका नहीं कर पाएगा, कोई भी शत्रू आपको पैशान नहीं कर पाएगा, चाहे वो जितना भी जोर लगा ले, जिन दोसों तो आपको कौन से बातों का ध्यान रखना है, कौन से उपाएंगे को करना है, और कौन से कार को नहीं करने हैं शारे विश्विश बात है वीडियो को दिखेएगा तो आई दोसफों बात करते हैं शरपरतन जोपि-भगवान शनी देप के शच्चे भगते हैं जो भी वगवान भुलेनात के शच्चे भगते हैं वीडियो को एक प्याराश लाइक जरूर ही केज़ेगा और चैनल पर नए हैं तो दोस्तों सरव परतम चैंग को आप सब्सक्राइब कर लिजएगा दोस्तों ये आपके लिए वेहादे जरूरी है और बेल आइकन को भी प्रेश कर दें और शादित साथ दोस्तों कमेंट बुक्ष में शच्चे मंच्चे शच्चे हिर्देवावशी जय भुलेनात जय शनिदेव जरूर लिखेगा दोस्तों भगवाण भुलेनात और शनिदेव की अशिम किर परदिश्टी आप शबी को ब्राप्त होगे जिवन काल में आपके शंकर्प इन शच्च्रूं से रक्षा आपको करेंगे जी हां दोस्तों तो आई दोस्तों बात करते हैं दोसों, शब्शे पहले आप शिवि को बता दें, आप इस बात का ध्यान रखें, कि दोसों य incentru है यह आपके गुपतर में, यह आपके अपने में ही छिपे हैं, जिहां दोसों इस बातका आपको ध्यान रखना है, आपको यह नहीं शमझना है कि यह शत्रू कोई बाहरी शत् यह नहीं बातों को जान कर यह आपको बहुत बात नुक्षान करने की भी कोशिश करते हैं जिहां दोस्तों इस बात का आपको ध्यान रखना है जिहां दोस्तों शाद शाद आपको बता दे कि कई बार यह आपको परिशान किया है कई बार इन्हों ने आपको इतने बड़े ध चड़िनतर रचा है जिसे आप शमाज में आपका इज़त खराब हो जाए आप जेल सली जाए बहुत बार आपको उपर एशी पर्यास नों ने किया है जें दोसों बहुत शारे जातक तो जेल भी जाज सुके हैं इनकी वज़ेशी लेकिन दोस्तों बहुत शारे यह से जातक ह इसलिए आपके राज को जानकत काफी सकती साली होते जा रहा है तो दोस्तों आपको इश बात काव शक्त ध्यान धखना होगा और दोस्तों आम आप शिवी को बढ़ाए दे कि यह शत्रू एक नहीं है दोस्तों चार-पांच शत्रू है जिन में से तीन शत्रू आपके जिन शात रहते हैं और दोस्तों आपके शात रहकर आपके शारे राज को जानते हैं इसलिए दोस्तों आपको बिलकुल ही बरवाद कर देना चाहता है और कई बार यह आपको बरवाद भी किये हैं कई शारे कारियों में आपको नुक्षान भी कराए हैं और बाद में आपको दि जाताने वाले हैं, उनसे आपको मल करर रहना होगा और कुछ बातों कि आपको भीसी ध्याना गई दोंस्तों इस बातका आप ध्यान करें, अगर आप कंछ गलत नहीं करेंगे, तो आपका ये बाल भी भाका नहीं कर पाईगा, आप इस बात से निश्चित रहें कि कोई भारी दुश्मन होता तो आप लड़ लेते लेकिन दोस्तों जब आपके अपने ही घर के लोग आपको परिशान करने में लग जाए तो दोस्तों बहुत ज़्यादा दुख होती है बहुत ज़्यादा तकलिफ होती है और ये तकलिफ आप किशी और को भी बताने ही शक्ति किशी और को बताएंगे तो दोस्तों वह वेक्ति आपके ही पर हच देगा कि ये तो आपके अपने ही है आप इन पर बहुत ज़्यादा भरुशा करते थे और यही किये इसलिए दोस्तों आप किशी और को भी ये बाते नहीं बताएंगे हलांकि दोस्तों आप इस बात का बहुत ही खास द्यार रखें कि ये शत्रू आपके शाद गुंते हैं और ये आपके अपने खास आदमी हैं ये आपको आगे बहुती मिठा बोली बोलते ही और फीट पीछे ये आपके छुरा भुखने का कारी करते ही और शामने जब भी आजाए तो दोस्तों ये अच्छी बनने का दिखावा बहुती अच्छी तिरकेश कर लेते ही और आप इन पर बहुती ज़्यादा यकिन भी कर ल है दोस्तों अगर शबी लोग आपकी जिशे होते तो दोस्तों इस धर्दी पर दुख दर्दो और शंकट की चमिश्या कभी भी नहीं आते जहां दोस्तों आप शबी को बतादे कि ये इनसान आपके पीट पीछे हमेशा खंजर भुकने का कार्य करते रहता है तो दोस्तों आपके शत्रू आपके इनी शबातों को जान कर आपको सती भौशान का कार करते हैं जिए दोस्तों तो आई दोस्तों आपको परिशान ना करे और आपके जुनकाल में जोभी आपको बताते हैं कि अगर आप शत्रू का नाम जानते हैं उनके लिए अलग उपाई बताएंगे और शत्रू का नाम नहीं जानते हैं उनके लिए अलग उपाई बताएंगे जिया दोस्तों शबसे पहले अगर आप शत्रू का नाम नहीं जानते हैं तो दोस्तों एशे में आ करना है शाट चाहिए शत्रू की जो बधाई होती है शत्रू के विनाषकारी श्रणिन्त होते हैं दोस्तों वो शमाप्त होते हैं और शत्रू अपने ही जुनकाल में श्च्रू के ही कारियों में उलती जाते हैं जिनके कारण वह किशी अन्य के कारी में अर्चने डालने के लिए शमे ही नहीं निकाल पाती। एक प्रकारश्य के हैं, तो दोस्वों इनमी इतनी शक्ति शाली है कि शत्रू खुद के ही शेडेंतर में फस जाएंगे। जिन दोस्वों, शाद शाद हम आपको बता दें कि जो शत्रू आपको प्रिशान करना चाहेगा, दोस्वों खुद ही प्रिशान होगा और कोई भी आपका च्छाकर भी बाल भी मांका नहीं कर पाएगा। जिन दोस्वों, ये काफी ही शक्तिशाली उपाय है, इन्हें कर देने से कोई भी व्यक्ति न शोशकता है। तो दोस्वों, अगर आप शत्रू का नाम जानते हैं, तबी इनका उपाय किजीगा, परना दोस्वों, इनका उपाय मत किजीगा। दोस्वों, आपको क्या करना है? कि शत्रू का अगर नाम जानते हैं, तो आपको 38 दाने उड़त के दाल लेने हैं। शाथिशाव दोस्वों, 44 दाने आपको चावल के दाने लेने हैं। जह दोस्वों, बिलकुल ही टूटे ना होना चाहिए। दोसिसों इस बात का ध्यान रखें और शाति-ठधां दोसों एक हरी नुम्डू आपको लेना है। दोस्तों और इन्हें ले जाकर संदिया के शम में शुर्यस्त की बाद किशी सुन जान जगह पर जै दोस्तों जहाँ पर कोई उष्ड में ना आये दोस्तों इस बात का ध्यान अड़कें शाथि-शाद दोस्तों आप शुपばी को बता दें कि जहां पर जाएं उस जगत चार रास्ता होना चाहिए जे दोस्व अगर आपके कहीं पर वेशी रास्ते हैं छोटी भी रास्ते हो सकते हैं पेदल चलने के भी रास्ते होने चाहिए उनसे कोई दिकत नहीं है लेकिन चारों तरफ शे आने जाने के रास्ती होना चाहिए जे भी आपके शत्रू है उस निम्बू के निचीड़ कर उसमें डालना है और दुश्मन का शत्रू का भी आपको नाम लेते रहना है जब वे शारे निम्बू के रश गिर जाए तो दोस्तों चारो निम्बू को चारो दिशाओं में भेंग देना है एक परकारशियों के हैं तो पीछे मुड़कर यानि कि दोसों पीछे मुड़ते हुए आपको वापस घर की और आ जाना है दोसों दोबारा उधर देखना भी नहीं है जे दोसों और जब भी आप एक किरिया करें कोई आपको रोके टोके ना इश्बात का ध्याद रखें दोसों एक किरिया करने के शात दिन के मातर ही दोसों आप देखेंगे कि जो आपके शत्रु है जिनका आपने नाम का जब किया है दोसों वो धीरे धीरे विनाश होने लगेंगे उनका बरवादी शुरू हो जाएगा जी हैं दोसों और वो अगर आपके अपने हैं शगिश मंदी है तो दोसों ध्यान रुखेगा वो आपशी माफीब में मांगेंगे जी हैं दोसों लेकिन आपको करना क्या है कि आपको कुछ भी नहीं बोलना है आपको बोलना है कि हम कुछ नहीं किये हैं वरना दोसों आपकी जुनकाल में भी बहुत बड़ा शड़ेंतर हो शकता है आपके लिए भी विकट परिस्तिती बन शकती है तो इस बात का आप ध्यान रखेगा शादिशा दोसों आगे आपको क्या करना है दोसों एक और बात घर्शी कभी भी किशी कार के लिए जाएं तो मिんम आपको अपने आप में ही हर बातों को रखना है इस बात का आप ध्यान रखेएं जैघी दोसों अपने इंसान को भी बताने के आपको प्रहेश करना होगा कि दोसों ए जो शमày हैं आपके लिए अपने ही लोग आपके शत्रू बनते जा रहे हैं जैघी दोसों आपकी बाहर निकलते हैं, वहां चलाते हैं, थोड़ी शावधाने से चलाएंगे, तो आपके लिए बहतर होगा, राज्ति में कहीं भी जाएंगे तो आपके लिए बहतर होगा, दोसों अगली बात यश्में आपको गुप तुरुप शत्रू, आप शे लड़ाई भी करशकता है इस उसके लड़ाई में आपको बिल्कुल भी दखलनदाजी नहीं करना है, वरना जो भी दो लोग लड़ रहे हैं, अगर आप उसके बीच में जाएंगे तो दोसों शारा मुश्यबत आपके शर्पर ही पड़ सकता है, जिया दोस इसलिए आपके लिए अच्छा होगा कि कोई भी खबर किशी भी इंसान को ना दे, चाहे आपके कितना भी शगे जित्रदार हो या फिर किशी भी शगे शमंदी हो, जी दोसों, शादिशाद आपको बता दें कि घर में किशी का शादी का रिष्टा टूटा हुआ है, शादी के बारे में किशी का बात करना चाह रहे हैं तो दोस्तों उसके बारे में भी आपको खेशी को नहीं बताना है उसे भी नुक्षान होगा कार्यों में आपको अशपलता प्राप्थ हो जाएंगी तो दोस्तों इस बात कर ध्याद रखें आपको कई बार दोस्तों मुशिवत में भी फशाना चाहा है कई बार आपको कोट के चकर भी भी लगना चाहा है जेल के चकर में भी वो पड़ोने चाहा चुगा है जी दोस्तों कई बार उनकी कोशिच शफल भी हुए है लेकिन भगवान भोलेनात की किरपा आपके शाथ होने के कारण दोस्वों कई बार आप छुट भी गए हैं उशमश्याई आपके शाथ से हट भी गया है जी हैं दोस्वों शाथ शाथ आपको बता दे कि अगर गाउं शमाज में रिस्ता मानते हैं तो दोस्वों वह आपको लक्ष रखता है थोड़ा ध्यान से शमझना है कि दोस्वों इस बात को आपको लंबे शमश में से कई बार प्रयाश करने का प्रयाश कर चुका है जेल भीजने का भी प्रयाश कर चुका है दोस्वों शीदे शब्दों में कहे हैं दोसों आपके जान लेने का भी प्रयाश बहुत शारी लोग कर चुके हैं। जे दोसों ध्यान सोचेंगे तो कुछ दोसों आपको शमयर में भी आ जाएगा। उश्य आपको शत्रक रहना होगा और कभी भी उनके कुछ बातों में आपको कुछ भेजना नहीं है। कोई बात कहेगा। कुछ भी बातों में आपको ख़ितना भी चाहे लालस देगा। दोस्तों आपको चाहता है कि केशे आप अपनों में ही लड़कर अपनों में ही कटकर दोस्तों अपना नुक्षान कर बेठें और ये बिना कुछ किये हैं आपके लाब लिशके जिया दोस्तों यो के हैं तो शांप में मर जाए और लाठी भी ना टूटे दोस्तों शणयंत य दोस्तों आगे हम कुछ आपको महत्पूरन बात बताने वाले हैं जिनसे दोस्तों आपके जुनकाल के और भी बहुत शारी कारे आपके लिए बहुत यहुशान हो जाएंगे जैसे कि दोस्तों आपके कोई भी श्रणी शमदी हो जिनको पेशा देना बहुत ज़्यादा वोशक है जो अपशी पेशा मांग रहा है तो दोसों इस बात के ध्यान रहेगा कि पेशा मांगते शमे आप उन्हें दे दिजेगा लेकिन दोसों उधार कहने की बात उन्हें मत बोलिएगा दोसों अगर वो कहें कि हम उधार मांग रहे हैं तो दोसों पेशा बिल्कुल भी मत दिजेगा दोसों अगर वो कह रहे हैं कि दोसों ये पेशा हम इस काम में लगाएंगे तो दोसों आप उन्हें पेशा दे सकते हैं लेकिन ध्यान रहें आप अपने बज़ट को देखते हुए दिजेगा और दोसों शुरियास्त के बाद आपको पहिशा भिलकुल भी नहीं देना है इस बात के धन रखें अगर आप शुरियास्त के बात दे देंगे तो दोसों आप अपने घर शेही माता लक्ष्मी को विदा कर रहे हैं इस बात क भी आप ध्यान में रखेगा इन उसे परिशानी आपके घर आश रखती है तो दोसों धन की दिक्कत इन ही करने से होती है अगर आप इस बात कुछ मजगए हैं तो दोसों आपके जुनकाल में माता लक्ष्मी हमेशा प्रिश्न रहेंगी जी हैं दोसों शादे शाद शाद हम आप शिवी को बता दें कि कोई भी आपके रोजगार में शत्रू बन रहा है तो दोसों उसके लिए आपको कौशे उपाय करना चाहिए दोसों इन बातों को आप ध्याश शुनिएगा दोसों आप किनर को हरे रंग का वस्तर दान करें हरे रंग की चूड़िया आप उन् मिल जाएगा और देखते ही देखती आपकी जो आर्थिक्षती है गर की वह भैतर होने लग जाएगा यानि कि दोस्तों इश उपाय शिया आपकी धनकी शमंदीर जो भी शमीशा है वो शबी शमापत हो जाएगे धर में बिरत्धी होना प्रारम हो जाएगा नई रोजगार की प्रापती होगी शादिशा दोस्तों जो लोग नई रोजगार की जो है कामना कर रहे थे उन्हें मन्चाहर रोजगार भी इन्चे मिलती है तो दोस्तों यह जो उपाय है बहुत ही शिद उपाय है इन्हें आप जरूर ही किजिएगा शादिशा दोस्तों आप शिभी को बता दे, कि माता लक्षमी को फ्रिशन के लिए आपको मालक्षमी का शुक्त का भी पाट करना चाहिए, जवे दोसों मालक्षमी के लिए जो उश्का मंतर है, ओम भूर भुवश्वः दोस्वों इस मंत्र काफी आपको रोजाना पाट करना चाहिए इस बात का धरकें अगर रोजाना नहीं कर सकते हैं तो दोस्वों शुकरवार के दिन आप अवशे कीजिएगा अगर आप बाहर में हैं, काम में कारे रहे हैं तो दोस्वों शुक्रवार के दिन कीज़ेगा, अगर आप घर में हैं तो दोस्वों आप रोजाना भी शुबट करकर कर सकते हैं, ना दोकर बिलकुल ही पुजा पार्ट की शमागरी को लेकर दोस्वों आप इस उपाय को या तो दोस्तों आपको क्या करना है उशके लिए आपको शरीवार या फिर मंगलवार के दिन शुरुदेव होने से पहली पीपल के पेड़ में जल अर्पित करना चाहें इस ये आपके घर में ब्रिद्धी होने लगेगा जी हां दोस्तों धन में काफी आपको बढ़तरी देखने को मिलेंगी और जो भी तरकी का शुरोद है वो बढ़ेगा रुजगार कारवार में आपको नई उम्मेदें दिखाए देंगी नई अपरजुन्टी आपको मिलेंगी और आपका कार देखते ही देखते बढ़ता चले जाएगा जी हां दोस्तों शादे शाद हम आपको बता दे कि अगर आप अपने जुनकाल में आर्थिक तंगियां शे बहुत ज़्यादा प्रेशान है तो दोस्तों आपको कन्याओं का शमान करना शुरू कर देना है यानि कि दोस्तों इस तरी का आपको अपमान करने से बचना है जी हैं दोस्तों हरोज आप शुपि को बिदा दें कि जो भी वक्ति अपने जुनकाल में कि शी भी इस तरी वर्क के लोगों को आप अपमान कर देते ही दोस्तों इस य भले ही उसका रंग रूप उसका चेहरा केशा भी हो लेकिन दोस्तों औरत में हमेशा मानलक्षमी का वाश माना गया है मान लक्षमी का शुरूत माना गया है जी दोसों चाहे वो अहिस्तरी कितना भी गलत कर रही हो या फिर कोई भी कार कर रही हो उसके उपर माता लक्षमी का शुरूत माना जाता है तो दोसों आपको कभी भी किशी भी औरत को आप शब्द नहीं बोलना है जी हैं दोस्तों इस बात के अगर आप ध्यान रखेंगे तो दोस्तों आपको हमेशा माता लक्षमी जी का शिर्बात प्राप्त होगा माता लक्षमी जी हमेशा आप शे परशन रहेंगी और धन शम्पत्ती में आपको हमेशा ब्रिदी रेखने को मिलेगा कभी भी आप धन को लेकर पिशान नहीं रहेंगे तो दोस्वों इस बातों को आप ध्यान रखें तो दोस्वों यह जो उपाय है यह आपके लिए बहुत ते महत्पून उपाय है इन्हें आप केज़ेगा तो दोस्वों फिर मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए आप शुबी का दिन शुब हो मंगल में हो धन्यवाद